बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति दीपावली 2021 स्पेशल। और मित्रों, इस एपिसोड में हम आपके लिए लेकर आए हैं आर्थिक राशिफल। दीपावली का मूल ही है अर्थ, लक्ष्मी का अर्थ ही है पैसा यानी कि धन। धन कैसा रहेगा दीपावली 2021 से दीपावली 2022 के बीच में, आपके जीवन में आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, हम इसका आकलन करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं इसके बारे में। देखिए, साल 2021 में दीपावली का पर्व जो है वो गुरुवार 4 नवंबर 2021 को मनाया जाएगा। और जो कुंडली बन रही है 2021 चौदह, चार नवंबर की, वो ये बता रही है कि दीपावली 2021 से दीपावली 2022 के बीच में जो आने वाला जो समय है आर्थिक दृष्टिकोण से बहुत अच्छा रहने वाला है। और मैं आपको बता दूं कि विशेष रूप से जो अर्थ क्षेत्र है दुनिया का वो निर्भर करता है चार ग्रहों पर। शनि जो कर्म और लाभ के स्वामी माने जाते हैं, बुध जो वाणिज्यकरण और व्यापार के स्वामी माने जाते हैं, साथ ब साथ में शुक्र जो धन और पार्टनरशिप के स्वामी माने जाते हैं, और राहु जो फास्ट मनी का यानी कि ब्रीचिंग का या यूं कहूं दलाली का स्वामी माना जाता है। अर्थव्यवस्था इन्हीं चार प्लैनेट्स पर निर्भर करती है। नवंबर से लेकर अगले अक्टूबर तक, जब तक अगली दीपावली आएगी और 24 अक्टूबर 2022 को मनाई जाएगी दीपावली 2022 की, इसके बीच में कई राशि परिवर्तन होंगे जिनसे बहुत बड़ा जो परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। और विशेष तौर से शनि का जो मोशन है वो भी मैटर करेगा, बृहस्पति का मोशन भी मैटर करेगा, बुध तो कई बार राशि परिवर्तन करेंगे, लेकिन बड़ी चीज़ क्या होगी, राहु और केतु भी राशि परिवर्तन करेंगे। तो इसका हर एक के जीवन पर अलग-अलग प्रभाव पड़ेगा। बात करेंगे राशि नंबर 6 कन्या यानी वर्गो की। कन्या राशि वालों, आपका स्वामी बुध है, आपके कर्म का स्वामी भी बुध है, आपके धन का स्वामी शुक्र को माना जाता है, पार्टनरशिप का स्वामी बृहस्पति है और लाभ का स्वामी मंगल है। दीपावली 2021 से दीपावली 2022 के बीच का जो समय है आर्थिक मामले के लिहाज से मिला-जुला रहने के योग है, ना बहुत ज़्यादा अच्छा है ना बहुत ज़्यादा बुरा है। शुरुआत करेंगे नवंबर 2021 से, दीपावली से। तो नवंबर में धन लाभ होगा तो वहीं आपके खर्चे बढ़े रहने के योग भी हैं। दीपावली है तो निश्चित रूप से खर्चा होगा ही, लेकिन थोड़ा सा ज़रूर सजग रहिए इस मामले को लेकर।
बात करेंगे दिसंबर 2021 में, तो परिवार की इच्छाओं को पूरा करने पर बहुत अधिक खर्चा हो सकता है, ऐसी संभावना बनती है। आ गए हम 2022 में, जनवरी का महीना, तो जनवरी में विदेश या ऑफशोर से आय अर्जित करने के अनेक अवसर प्राप्त होंगे। अभी आप पर है इसका लाभ उठाएंगे या नहीं, क्योंकि विदेश से कहीं ना कहीं इनकम जरूर दिखाई दे रही है। फरवरी 2022 में मेहनत के बलबूते कन्या राशि वालों मुनाफों और लाभ को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाने में आपको सफलता मिलेगी। लेकिन ऐसा नहीं है कि मैंने कह दिया, आपको प्रयास करने पड़ेंगे। मार्च 2022 में आर्थिक फैसले लेते समय बहुत आपको सावधान रहना है और सतर्क रहना है, इसकी ज़रूरत भी है आपको। अप्रैल 2022 में निवेश और योजना को लेकर आप थोड़े कंफ्यूज्ड, थोड़े भ्रमित दिखाई देंगे और इसी कारण से आप परेशान रह सकते हैं। मई की बात करते हैं तो मई 2022 में आपका ज़्यादा ध्यान जो है धन को संचित करने में रहेगा। ये बहुत अच्छी बात है, पैसा बचाना एक बहुत अच्छी आदत मानी जाती है। जून के महीने में 2022 में ग्रह स्थिति कुछ पलटेगी और आय के कुछ अकस्मात स्रोत पैदा करेगी, एडिशनल सोर्सेस ऑफ इनकम। ये बहुत अच्छी बात है, इसका लाभ उठाइए। जुलाई 2022 में परिवार और गैर ज़रूरी चीज़ों पर खर्चे बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे, ओवरहेड एक्सपेंसेस, और जिसकी वजह से कुछ हालत जो है वो गड़बड़ाएगी। अगस्त के महीने में 2022 में पैसों से संबंधित मामलों में काफ़ी उठापटक का आपको सामना करना पड़ सकता है, इसलिए हाथ को थोड़ा सा संभाल करके चलें। सितंबर में आर्थिक स्थिति अच्छी बनी रहने की उम्मीद मैं जता रहा हूं और ऐसी स्थिति है कि चीज़ें समानांतर तौर पर चलती रहेंगी। अक्टूबर का जो महीना होगा, वित्तीय लाभ 2022 में वित्तीय लाभ और आर्थिक स्थिति मजबूती की ओर सुनिश्चित करती है आपका मार्ग। तो दीपावली 2022 से पहले पहले स्थिति बैक टू नॉर्मलेंसी आ जाएगी। ये समय मिला जुला है। अब इसमें आपको लाभ जरूर उठाना है इस चीज़ का, इस बात का जरूर ध्यान रखना है। एक उपाय जरूर कीजिए कन्या राशि वालों, दीपावली से 43 दिनों के भीतर हरे कांच की एक बोतल लीजिए, उसमें गंगा जल भरिए और उसमें 6 हरितमणि, हरितमणि को अंग्रेजी में जो बोलते हैं वो बोलते हैं एवेंचुरियन ग्रीन, ये 6 हरी जो छोटी-छोटी गोलियां होंगी एवेंचुरियन ग्रीन की, इसको डाल करके घर में स्थापित कर दीजिए दक्षिण पूर्व दिशा में। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त दीजिए। नमस्कार, नमः शिवाय।